आज इस वीडियो में मैं आपको अपने दुश्मन को कुचलने के एक छोटे से लेकिन अत्यंत असरदार सिर्फ छह शब्दों के मंत्र उपाय के बारे में बताया है। इस मंत्र का प्रयोग करके साधक अपने शत्रु या दुष्ट प्रतिद्वंदियों को कुचलकर अपने तरफ से होने वाले सर्व संकटों, खतरों, क्लेशों और परेशानियों को अतिशीघ्र बंद कर सकता है। इस दमन मंत्र का प्रयोग करने के एक से अधिक असरदार तरीके हैं और इस वीडियो में मैंने सिर्फ मन ही मन में इस मंत्र को बोलकर शत्रु को कुचलने के एक चमत्कारी तरीके के बारे में बताया है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। इस मंत्र उपाय को बताने के पहले मैं आपको एक ज़रूरी सूचना देना चाहती हूँ कि यह मंत्र उपाय निगेटिव एनर्जी ट्रांसफ़र यानी नकारात्मक ऊर्जा को दुश्मन के पास भेजने के सिद्धांतों पर चलता है, इसीलिए इसका प्रयोग अत्यंत सावधानी से करना चाहिए और वो भी जब दूसरा कोई विकल्प बचा नहीं है या उस शत्रु से आपको या अपने प्रियजनों को खतरा है। इस उपाय को किसी भी दिन किया जा सकता है और इस मंत्र को सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं है और इसका प्रयोग करने के लिए पूजा विधि या अनुष्ठान करने की भी आवश्यकता नहीं है। इस प्रयोग को आवश्यकता के अनुसार किसी भी दिन किया जा सकता है और उसे कुछ खाने पीने के पहले लगभग एक घंटा पहले या बाद करना उचित होगा। साधक को शांत चित्त से बैठकर या लेटकर एक पल उस दुश्मन के बारे में सोचकर आगे बताए हुए मंत्र को लगभग 10 मिनट पूरे आत्मविश्वास और प्रबल इच्छा शक्ति के साथ बोलना है। अगर आपके पास उस शत्रु की तस्वीर हो तो आप तस्वीर को देखकर भी मंत्र का जाप कर सकते हो। यानी उन दो तरीकों में से किसी भी एक तरीके को जो पसंद आएगा वह आप अपना सकते हो। इस मंत्र उपाय को लगातार 3 दिन एक ही समय पर करना उचित होगा। अब मैं आपको मंत्र सुना रही हूँ। मंत्र में शत्रु इस शब्द के स्थान पर दुश्मन का नाम लेकर बोलना है। मंत्र ओम शत्रु दमन हुम फट स्वाहा। ओम शत्रु दमन हुम फट स्वाहा। ओम शत्रु दमन हुम फट स्वाहा।
प्रभु सबका कल्याण करेंगे।